हेलो दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सबके अपने YouTube channel Indian rail info में। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं one three two three four Danapur Rajgir intercity express के बारे में। दोस्तों, बात करें इस ट्रेन का टाइम टेबल का तो ये प्रतिदिन चलने वाली ट्रेन है। इसे दानापुर से राजगीर तक का डिस्टेंस कवर करने में तीन घंटे पचपन मिनट का वक्त लगता है और इस दौरान ये टोटल ग्यारह स्टेशनों पर हॉल्ट करती है। दोस्तों, इस दौरान ये टोटल 108 किलोमीटर का डिस्टेंस कवर करती है। इस ट्रेन की एवरेज स्पीड लगभग 28 किलोमीटर प्रति घंटा है और ये ट्रेन अपने मैक्सिमम स्पीड 110 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलती है। दोस्तों, बात करें इस ट्रेन के कोच कंपोजिशन का तो टोटल इसके अंदर 22 डिब्बे लगे रहते हैं, जिसमें एसएलआर के दो, जनरल के 19 और एसी चेयर कार के एक डिब्बे लगे रहते हैं। दोस्तों, ये train D T U S P G वैप फोर के थ्रू ऑपरेट किया जाता है। दोस्तों, ये बात करें इस ट्रेन का फेयर का तो आप अगर दानापुर से राजगीर तक का सफ़र करते हैं तो इसके लिए जनरल क्लास के लिए पचपन रुपये और एसी चेयर कार के लिए दो सौ पैंसठ रुपये पे करने होंगे। दोस्तों, अगर आप इस ट्रेन से गुलजार बाग से लेकर राजगीर तक का सफ़र तय करना चाहते हैं तो इसके लिए जनरल क्लास के लिए पचास रुपये और एसी चेयर कार के लिए दो सौ पैंसठ रुपये पे करने होंगे। दोस्तों, अगर आप इस ट्रेन से बख्तियारपुर से लेकर के राजगीर तक का सफ़र तय करना चाहते हैं तो इसके लिए जनरल क्लास के लिए पैंतीस रुपये और एसी चेयर कार के लिए दो सौ पैंसठ रुपये पे करने होंगे। दोस्तों, बात करें इस ट्रेन का टाइम टेबल का तो ये रोज़ाना छः बज के पचास मिनट पर दानापुर जंक्शन से प्लेटफॉर्म नंबर चार या फिर पाँच से अपने सफ़र के लिए प्रस्थान करती है। दानापुर से चलने के बाद हमारी ट्रेन का सबसे पहला Stoppage पटना जंक्शन आता है। ये ट्रेन यहाँ पर सुबह के सात बज के बीस मिनट पर आती है और सात बज के पच्चीस मिनट पर अपने आगे के सफ़र के लिए प्रस्थान कर जाती है। ये ट्रेन पटना जंक्शन पर सिर्फ पाँच मिनट के लिए रुकती है। पटना जंक्शन से चलने के बाद हमारे ट्रेन का next stoppage Rajendra Nagar terminal आता है। ये ट्रेन यहाँ पे सुबह के सात बज के बत्तीस मिनट पे आती है और सात बज के चौंतीस मिनट पे आगे के सफ़र के लिए प्रस्थान कर जाती है। ये ट्रेन राजेंद्र नगर टर्मिनल के प्लेटफॉर्म नंबर चार पे सिर्फ दो मिनट के लिए रुकती है। राजेंद्र नगर से चलने के बाद हमारे ट्रेन का next stoppage Gulzarbagh railway station आता है। ये ट्रेन यहाँ पे सुबह के सात बज के अड़तीस मिनट पे आती है और सात बज के चालीस मिनट पे अपने आगे के सफ़र के लिए प्रस्थान कर जाती है। ये ट्रेन गुलजार बाग के प्लेटफॉर्म नंबर एक पर सिर्फ दो मिनट के लिए रुकती है। गुलजार बाग से चलने के बाद हमारी ट्रेन का next stoppage Patna Sahib railway station आता है। ये ट्रेन यहाँ पे सुबह के सात बज के छियालीस मिनट पे आती है और सात बज के अड़तालीस मिनट पे आगे के सफ़र के लिए प्रस्थान कर जाती है। ये ट्रेन पटना साहिब के प्लेटफॉर्म नंबर एक पर सिर्फ दो मिनट के लिए रुकती है। पटना साहिब से प्रस्थान करने के बाद हमारी ट्रेन बिना कहीं रुके हुए बारह किलोमीटर तक दौड़ती रहती है। उसके बाद हमारी ट्रेन का नेक्स्ट Stoppage फतुहा जंक्शन आता है। ये ट्रेन यहाँ पे सुबह के सात बज के उनसठ मिनट पे आती है और आठ बज के एक मिनट पे आगे के सफ़र के लिए प्रस्थान कर जाती है। ये ट्रेन फतुहा जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर दो पर सिर्फ दो मिनट के लिए रुकती है। फतुहा से चलने के बाद हमारी ट्रेन बिना रुके हुए नौ किलोमीटर तक दौड़ती रहती है। उसके बाद हमारी ट्रेन का next stoppage Khusrupur railway station आता है। ये ट्रेन यहाँ पे सुबह के आठ बज के नौ मिनट पे आती है और आठ बज के ग्यारह मिनट पे आगे के सफ़र के लिए प्रस्थान कर जाती है। ये ट्रेन खुसरूपुर के प्लेटफॉर्म नंबर एक पर सिर्फ दो मिनट के लिए रुकती है।
खुसरूपुर से चलने के बाद हमारी ट्रेन बिना कहीं रुके हुए पंद्रह किलोमीटर तक दौड़ते रहती है। उसके बाद हमारी ट्रेन का नेक्स्ट Stoppage बख्तियारपुर जंक्शन आता है। ये ट्रेन यहाँ पे सुबह के आठ बज के बत्तीस मिनट पे आती है और आठ बज के चौंतीस मिनट पे आगे के सफ़र के लिए प्रस्थान कर जाती है। ये ट्रेन बख्तियारपुर के प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर सिर्फ दो मिनट के लिए रुकती है। बख्तियारपुर से प्रस्थान करने के बाद हमारी ट्रेन बिना कहीं रुके हुए दस किलोमीटर तक दौड़ते रहती है। उसके बाद हमारे ट्रेन का next stoppage Harnaut railway station आता है। ये ट्रेन यहाँ पे सुबह के आठ बज के तिरपन मिनट पे आती है और आठ बज के पचपन मिनट पे आगे के सफ़र के लिए प्रस्थान कर जाती है। ये ट्रेन हरनौत रेलवे station पर सिर्फ दो मिनट के लिए रुकती है। हरनौत रेलवे station से खुलने के बाद हमारी ट्रेन बिना कहीं रुके हुए पाँच किलोमीटर तक दौड़ती रहती है। उसके बाद हमारे ट्रेन का next stoppage Bena railway station आता है। ये ट्रेन यहाँ पे सुबह के नौ बज के पाँच मिनट पे आती है और नौ बज के सात मिनट पे आगे के सफ़र के लिए प्रस्थान कर जाती है। ये ट्रेन बेना रेलवे station पर सिर्फ दो मिनट के लिए रुकती है। बेना रेलवे station से खुलने के बाद हमारी ट्रेन बिना कहीं रुके हुए चौदह किलोमीटर तक दौड़ते रहती है। उसके बाद हमारे ट्रेन का next stoppage Bihar Sharif junction आता है। ये ट्रेन यहाँ पे सुबह के नौ बज के बाईस मिनट पे आती है और नौ बज के चौबीस मिनट पे आगे के सफ़र के लिए प्रस्थान कर जाती है। ये ट्रेन बिहार शरीफ के प्लेटफॉर्म नंबर एक पर सिर्फ दो मिनट के लिए रुकती है। बिहार शरीफ से खुलने के बाद हमारी ट्रेन बिना कहीं रुके हुए छः किलोमीटर तक दौड़ते रहती है। उसके बाद हमारी ट्रेन का next stoppage Pawapuri road आता है। ये ट्रेन यहाँ पे सुबह के नौ बज के छत्तीस मिनट पे आती है और नौ बज के अड़तीस मिनट पे आगे के सफ़र के लिए प्रस्थान कर जाती है। ये ट्रेन पावापुरी रोड के प्लेटफॉर्म नंबर एक पर सिर्फ दो मिनट के लिए रुकती है। पावापुरी से प्रस्थान करने के बाद हमारी ट्रेन बिना कहीं रुके हुए अठारह किलोमीटर तक दौड़ते रहती है। उसके बाद हमारे ट्रेन का अंतिम Stoppage Rajgir रेलवे station आता है। ये ट्रेन यहाँ पे सुबह के दस बज के पैंतालीस मिनट पे प्लेटफॉर्म नंबर तीन पर खड़ी हो जाती है। दोस्तों, ये थे train number one three two three four Rajgir intercity express की पूरी की पूरी जानकारियाँ। दोस्तों, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर करें। और भी ट्रेनों की जानकारी के लिए जुड़े रहिए हमारे YouTube channel Indian rail info से। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।